मिल्ले रह्मानुरहीम मलाई कितना है इतने गोश्ट में यहां के लोग देखो एक ही कलेजी देते हैं मामारे बॉम्बे साइट में मुम्रा में जाओ बगेर बोले खाली बोल दो तूद ऐसी मतलब दिल लिल यहां पर अश्य लगता है इनके पर दिली नहीं है देने के लिए आप सब उमीद करते हैं आप सब बच्छे सोगे आप सबी को चांद मुबारग चांद रात मुबारग और रभी बक्राइद तो आप सब को चांड राध मुबारक हो और कल है एड्वांस में आप सब को ईद मुबारक बकरा इद यह ऑफको बखराई ही कल तो गाइस कल है बकराईद और आज है चांड राध और चांड रात के दिन सब के घर में काम होता ही है obviously अमारे घर में है मैं लिकर आइओ म Всемिए अरश भाइं मय ले अरबीच जाकी दोड़ा घोष लिक रहे है मटन लिकैद चाप का घोष क्योंकि नहीं तो हमारे कुछ चांस हैं कि घर में कहीं से गोष आएगा तो मैं लेकर आई हूं मनतन and chicken यहांपर मैंने लिया है चिके आद च्कन आदिक को पुरा न है सो CHARLE हुआ है चिकेनी के पुरा रानना का पीस लि पूरा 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 तो यह देखिए क्योंकि यह वार मैं आदा बिरयानी नहीं वना रही और बिरयानी कळोंकि आर तो पर रह जाता है तो यह तो कुछ यह लिए था चिकन वाला भूल रहा था इतना के ले लो ले ले ली यहां पर मैंने तीन रान लिया एक नम ऐसे बड़े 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 चोटे बखरी के जैसे तो यह पर तीन मता पुराख का रान लिया है यह पर मैंने गोश्च लिया मतन यह सब भी दोग कर रख दूंग यह अच्छ से क्योंकर यह सुख्ण मतन बने गा कि यह जाए गया यह जाएगा यह का मपनी जैसा बनेगा बर्ट प्रॉपर्ली मंदी नहीं बट यह थोड़ा सा मंदी के जैसा ही बनेगा कर थोग एह सब गर्मी सदेनली ठंड़ा तो एक्दमेस्ट मैं मिक्स मैं शकुष म में बनेगा राइस और यह खाली फ्राइ होगा तो यह कल जो भी होगा कलो और यह पर मैं को एक दिन मैं यह बार थोड़ा मुझससे बादब थोड़ा लेट हो गाद आप मैं हमेश्छा ना काजु बदाब पेले से भाग के काट कर रखती हूं पर यह बार लेट हो गया इसलि पर ईतना हमेशा वह दूसरा वहाला मेंदी रहता है उसमें आता है पर यह बर कलर नहीं आया रात में लगाऊंगी और अभी दो गईसे को पूरा कीचन हो गया है एकड़ मस्त क्लीन और यहां पर मैंने मटन और चिकन दोनों भी दो लिया है तो चलो चलते दर बच्छों कारyon करना लाहान कहने हैं तो गाइस कभीर और शेबी चले गए हैर कटिंग के लिए मैं छोड़कर आई उनको अभी और यहां फर में दूद लेकर आई हूं क्योंकि हम लोग ईत के दिन जो शिलकुमा बनाते है उसका दूद हम लोग चांड रात के दिन गरम करते है रात में मतलब रात में दूद वग हाफ को खुआ है थोड़ा वेट करती हूं दूद वगरा स्लोपे गरम होगा क्योंकि कल क्या है ना हम लोग मैं हर साल ऐसी करती हूं शिलकुमा बनाना या कुछ भी तो मैं एक रात पहले ही दूद वगरा गरम करके रखती हूं ताकि सेकेंड दूद अच्छा पका हुआ हो तो जो कुमा जोता है नो उसमें गलागी टेस्ट आठा है चालो यहां पर दो मैगी डाली में कबीर और शेभी खीले उसमें थोड़ा माईशा भी खा लेगी तो चले फड़ा बड़ी बनाकर लेती हूं इसमें सब थोड़ा एक बड़ चावल हो जाए तो मैगी चड़ा ल इसके सब निकाल हुए लोगो माईशा का ड्रेस अलग है अलग इस सब निकालना पड़ेगा न यहीं सब रहता कपड़ी लेंगे ने इतने सरे टैग आग आते हैं न कप्रों में शाबी का मासता है दो मस्छोटा सा पैंड कितना सरद लोगो आ गया है और यह हमारी मडोना क यह हमारी मडोना का ड्रेस है मतलब माईशा का ड्रेस है तो यह सब कपड़े बच्चों के है जो अब यह लोग नहा कर पहनेंगे जो अभी तक नहाई नहीं है चलो उटो एक एक करके नहा लो मैं जाकर खाना बना कर लेती हूँ सब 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 बनेगा हटो हटो इस सब छोड़ो चलो जाके तुम लोग दोनों के दोनों नहाओ और फटा फट रेडी हो जाओ सबस्सक्राइब कर दो कर दो कर दो कि ले लिए दोनों भी चले नाने चालो ओ ओ रेडी माशाला अच्छा दोनों ऐसे खड़े रो दोनों दिखाओ कैसे दिखे रहे दोनों अरे वा असलाम अलेकम गाई कैसे हैं आप दूबारा गाई आपको चालो मैं जाके शेरकुमा बना की लेती हो अपना यहाँ पे करूं कि शक्कर मैं अपमें टेस्कि डालों जालोंगी मेरा था यह ज्यादा मीठा ने खरना इसलिए अ जादा मीठा नी करूं अ मा क्योंकि अब इसमें जाए गा फिर क्लाकन जिखे जिए मारा आज मैं महाः नहीं है लाई लाई शेटे लिग तो कलाकन जाए गा अब हम इसमें आड़ करेंगे milkmaid तो milkmaid में लाना भूल गई तो milkmaid है मेरे पास बट थोड़ा साही है जितना भी होगा मैं आड़ कर दूगी यह milkmaid यह मैं milkmaid इसमें आड़ कर रही हूं ज्यादा milkmaid नहीं डाल रही हूं मैं क्योंकि मुझे कलाकंद भी आड़ करना है इसमें तो हट से ज्यादा मीठा ना हो जाए इसलिए टेस्ट अकॉर्डिंग जस्फोर टेस्ट के लिए जितना हो सका उतना आड़ कर रही हूं कि मिल्कमेट बस ज्यादा नहीं इसके बाद इसमें आड़ करूंगी कलाकंद सेवाई सबके एड मतलब एकदम एंड में जाएगा हाथ तो देखो हाथ तो देखो क्या करूं दो डालूं काइज मने मिल्कमेट आड़ करके इसको अच्छे सा हिला लिया है और भी कि थड़़व दो बोलो जितना तीन या दो हाँ तो यह खोवा नहीं खोवे के बदली कलाकंद आड़ कर रही हूं इसलिए शक्कर मिल्कमेट बहुत कम-कम आड़ किया हूं दो चोटे-चोटे पीस है इसलिए तीन आड़ कर दी अब यह ऑटोमाटिकली खोदी पिगल जाएगा क्योंके खोवा है यहां यह अच्छे से मिला लेंगे इसके बाद हमको इसमें डालना है इलाइची पाउडर उसके वगएर शिर्कुमा अभी भी आधूरा है तो गाईज आपर हम अब आट करेंगे इलाइची मैंने कूट लिया अच्छे से इलाइची को हम लोग पाउडर वगएरा नहीं डालते हैं घर में कूट कर डालते हैं वह बहुत सारी लोग है न अम्मी कितने लोग ने पाउडर डालते हैं इलाइची का उसमें खुश्बू नहीं आती बट पाउडर में क्योंकि पहले से कूट आवा रहता है और यह कूट के जो डालत तोड़ा खाओ पर अच्छा खाओ चलिए यहाँ पर अब हम एट करेंगे अपना सेवई बिस्मिल्ला बुनी भी सेवई है चलिए सेवई एट कर दिया भी इसको अच्छे से मिक्स करके स्लो पे इसको पकाएंगे अब शिर्कुमा ओल्मोस मतलब डाने सेवई इसको पकना है दूद अल्रेड़ी पका हुआ है इसलिए ज्यादा टाइम नहीं लगेगा मुश्किल से अब पांच या पांच से दस मेंट थोड़ा स्लो पे बस क्योंकि अभी इसमें सेवई एट किया है तो पांच मिनट स्लो पे या दस मिनट बट दूद मेरा अच्छा पका हुआ तो मुझे दस मिनट भी नहीं लगेगा अभी इसके अंदर जो कलाकन डाले बस वो गल जाए और सेवई जो है वो अपना एक अपना फ्लीवर जो है वो इसके अलावा आज हम बनाने वाले हैं चिकन का वैने बोला बिर्यानी नहीं बनाएंगे बड़ हलका अधा मंदी स्टाइल में कुछ बनाएंगे यहां पर मैने जो कल चिकन लिया था दो के फ्रिज्ज में रख दी थी अभी निकाल के वापीस से मैं इसको दो कर ले लिए यहां पर मैंने पानी इसले इतना ले क्योंके में को चिकन के स्टॉक चाहिए चिकन के स्टॉक चाहिए क्योंके इसी से मैं राइस बनाऊंगी तो यहां पर चिकन को जो मैंने दोग के पानी जो इतना बड़ है इसके लिए यहां पर मैंने लिया एक काला नीमबू, काली मी इलाइची, लॉंग, स्टारफूल, दालचीनी, जावेत्री, सोफ, बड़ी लाइची, तेजपत्ता और एक प्याज और अध्रक लसन का पेस्ट, तो चलो इसको हम रखते हैं, बॉल करने हैं, तो गाईच चिकन हो चुका है, मैंने गैस आफ कर दियू, अब इसका मैं स्टॉक निकाल लूगी और चिकन अलग कर दूगी, तो चले फटावर्ट मैं इसका स्टॉक निकाल के लेती हो, वहयां पर मैंने इनल यहां पेले को रख लिया है और मैंने को बना पीड़े तरोपैस यह विए पूदिना है झाल नेमबू दालों यह मैं आप देखी हूं में यह डाली बूल को टाली तो आपने लिए लाग निम्बू भी अंचे नौर्मल निम्बू भी नहीं तो यह कट चालिए तो यानि कि इतनी चीजें कि तड़के में लगे जालू कर दिया तो चलो फड़ा-फड़ बना इसमें मैं सबसे पहले काजू फ्राइब करके निकाल लूँगी यहां पर मैं थोड़ा सा काजू बदम खाली फ्राइब करके निकाल लूँगी जो राइस में हमको थोड़ा सा बाद में खाते हुआ टॉपिंग के लिए लगेगा तो थोड़ा सा ड्राइफ रूट्स कचो अलिक थे ना पूरा भीग गया हो फेकदी में ने इतर है नो लेले ना शेकर अरे खाली राई से शिर्कुमा बन गया है तुम लिए भी निटेस्टो कर लेते तुरा अगरम मसाला और प्यास तुम चैस भी निके ना लोनग रसा किसको तुमको ला तो लोनग प्रतेस्ट हेलों कब से बना दी शिर्कुमा बन गया यहां पर जाला प्याद को अच्छे बूंके लोंग है यहां पर मैं थोड़ा सा कॉदमीर पुदीन भी ऐट करोंगी है इसका अलगी फ्लेवर आता है कॉदमीर पुदाइना थरक लगा सा ये तो अधरक लेशन थोड़ासा इसमें करें चर्या प्यास हो गया है हलका सब्राउन यहां पर मैं थोड़ अपर जाद नहीं है थोड़ अधरक लश्ण का पेस्ट आट कर दीऊ कि गो अर्री स्टॉक में मी ने डाला है मतलब दलवाया है मुझ से तो यह पे मेर फिल्ट चॉक में देल चमझ नमक डाली देल से बोचमझ यह इसे उड़ता है न बढ़ दर लगता है यहां पर पानी आच कर जूंगी इसमें निद्धाय रेमानु रहीं नमक थोड़ा सा हाफ ही दालूंगी जादा नहीं नमक अभी थोड़ा सा ही डालू नमक आदा चमज थोड़ा सा पानी और आट कर जूंगी इतना स्टॉप जो बच्चा है वो मैं रख लूगी मुझे बात में काम आ जाएगा अभी इसको एक बॉयल आने दूंगी मैं एक बॉयल इधर पानी बॉयल हो चुका है राइस आट करते हैं और अल्रेडी मैं साइट में मतन भी चड़ देख्ची में मतन बनाऊंगी तो चलो सबसे पहले इसमें राइस आट कर देते हैं थोड़ा सा अभी इसको भी राइस को अच्छे जब बना कर लेती हो और कुछ भी इसमें अब आड नहीं करना है इसको मैं दूसरा गैस में रखते हूं अभी आम मतन बना के लेंगे क्योंकि चिकन और मतन सबका एक कॉंबो बनेगा चले चावल मैंने दूसरे गैस पर चड़ा दिगा है यहां पर मैंने थोड़ा सा इलाइची लॉंग दाल चीनी और एक चोटा सा स्टार फूल डाले ज्यादा गरम मसाला नहीं दालूंगे इसमें यहां पर हम आट करेंगे प्यास मैं डेक्षी में बना रही हूं मतन मतन मैं कल चिकन मतन सब धोकर कल रखी थी अभी निकाल के वापिस से धोकर रखी हूं प्यास को अच्छा मैं भूनूंगी एकदम लाल लाल चिकन मतन का एक बोली न मंदी जैसे कॉम्बो बनेगा आज तो यहाँ पर मतन और चिकन को मैं फ्राई करूंगी लास्ट में तो इसको अच्छे दे पहले भून के लेते हैं मैं तेज पत्ता दालना भूल गए थी मैं तेज पत्ता आट कर रही हूँ चलेगा यहाँ पर प्याज एकदम से ब्राउन हो गया है तो यहाँ पर हम आट करेंगे अपना अध्रक लस्टन का पेस्ट राइस मेरा साइट में बन रहा है माटन है इसलिए अध्रक लस्टन का पेस्ट को उड़ा साज ज्यादा केरफूली क्यूंके यह उड़ता है अध्रक अध्रक करूंगी गोश्ट मैं गोश्ट को भूनूंगी बाद में ट्रमाटर वगरा डालूंगी तो यह चापका गोश्ट लेकर आए थे मस्त चर्वी और भी सब इतने गोश्ट में यहां के लोग देखो एक ही कलेजी देते हैं मामारे बॉम्बे साइट में मुम्रा में जाओ बगेर बोली खाली बोल दो तू ऐसी मतलब दिल लिल यहां पर तरसा लगता इनके पर दिल ही नहीं है देने के लिए हाथ में नहीं उठता इनके गोश्ट पाइसा लेने के लिए बराबर हाथ उठता चर्वी कितना है चर्वी कितना है हां मतलब वही यह पीज अच्छा लगा मुझे एकदम चर्वी वाला गोश्ट के साथ पिर भी चर्वी बहुत है बर अच्छा ठीक है छलिगा इसको अच्छे से माभी बूनेंगी गोश्ट को अच्छे से बूनेंगी क्यूंकर पानी यो छुटेग का उजब्ता इसको बून के घृ-प्र, टमाटर मिल्ची इ सब Иž मैइ अच्करें अच्छे है बढ़ा इसको अच्छे से बून लेके ग्राइज आपर अच्छे देखो मैंने इसको फुरा मिक्स कर ली क्या मैंशा हाँ उसको डजबीन में डालो यह देखो अब इसमें मैं आड करूंगी ट्रमाटर ट्रमाटर और यहां पर मैं इस पर आलूँगे हरी मिल्ची जो मैंने बारीक-बारीक काटके रखी है मिल्ची करओंगी नहींं हो जाएगा क्यों कि यह नमक तीक हने एक और यह थोड़ा नमक एड कर दी ऩरी मिल्च्री डालीकर और जालने रहला बनाती हो हल्दी इसमें ज्यादा मसाला आड नहीं करूंगी क्योंकि यह बहुत एक दम अलग थोड़ा सा बनाओं तो ज्यादा नहीं थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर थोड़ा सा रेट चिली पाउडर क्योंकि हारी मिर्ची अल्रेड है थोड़ा सा कलर वाला बस और कुछ अब इसको अच्छे से भूनूंगी मैं निम्बू में अभी आड नहीं करूंगी इसमें यहाँ पे थोड़ा सा कोदमीर पुदीना यह हो गया अब इसको मस्त से मिक्स करेंगे क्योंकि इसको मैं स्लो में पकाने वाली हूँ तो जो टमाटर वगेरा है यह सब आटोमाटिक अच्छे से मिक्स करके लिए अच्छे से मिक्स कर दी हूँ मिक्स हो गया है इसमें हम मैंने जर्रा सा पानी डाली क्योंकि ओड़ रहा था अब इसमें थोड़ा सा और थोड़ा सा पानी आट करूंगी थोड़ा सा थोड़ा पानी आट करूंगी थोड़ा सा थोड़ा पानी नहीं चाहिए रसे वाला नहीं चाहिए बस मटन गल जाए उतना अगर पानी नहीं रहेगा तो मटन नीचे लग जाएगा तो यह यहाँ पर मैं अब इसको छोड़ दूंगी एक पर दीस से पचीस मिनिट के लिए स्लोपर सुक्का मटन मैंना हूँगी तो यहाँ पर इसको मास सब धकन लगा के इसको छोड़ देंगे हम चले बीच से पचीस मिनिट इसको एसे चोड़ देंगे इसे गलता है चालो मेरी मां बोरे एक चुटकी शक्कर डालें ताकि उससे गलता है तो यहाँ पर मैं यह जर्रा सा शक्कर डाल रही हूँ पसे ना एक दम थोड़ा सा हाई हो गया यह जाओ थोड़ा क्या नहीं हिला हो ना ओके यानि के शक्कर से बोलते जल्दी गलता है चाले यह हो गया हाँ निम्मू में भी आइड नहीं करूँगी होने के बात करूँगी तो यहां पर यह 20-25 मिनिट के इसको छोड़ दूँए मॉले मॉल मॉल रिटा है मेरा उन्म हो चट्रकान हो चुका है मैंने इसमें सब एक कर दिया है खो चुका है मंदी की स्ट्वी जोती वह अभी सिंब बनांगी इसमें मैंने डाला है मिर्ची कोध मेर और निम्भू लशन दालना भूल जे मैं लसन दालते हैं दो लसन दालते हैं चालो गाइज यहां पर मेरे लसन भी एट कर दिया है यहां कि मंदी के चटनी में हैं लसन मिर्ची कोदमिर तमाटर थोड़ा सा निंगु कर रस और अब नमक डालकर इसको पीस के लूंगी यहां पर राइस हो गया है अब अम्मी खाली में पूरा निकालो माशलग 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 लिदे पाफ लिद्व कोन बोला बोलो यह दिखा तुम तो दिखेंगे नहीं पूरे वीडियो में नहीं दिखी है कप्रा दिखा तुम्हारा क्या उपर दिखा गाइस को दिखा तुम इस घाइस दिखा माईचा क्या पर नहीं सलाम करो आप मुभारक हम सबकी तरफ से आपको ही मुभारक इतना सारा खाना है राइस मम्मी निकाल लिये है यह देखो चिकन जो फ्राइ किये है वो जो बॉल किये थे उसी के राइस में लब उसी के स्टॉक से बनावा यह राइस और जो मटन बनाए है मस्क चमाज उदर ही है आपछी है चिकनले प्रेस शक्काज बदाल को बचंचाज को कहा की लेके हाई अदर इज रखने क्या वह अदर यह दो यह किलाना कै यह घिज़कर अधे तो आज देखो इसके आज साइट में डाल दो यह देखो मास देखो हम अटन कहाएगे ना विजो जो निकाल जो गया है चलो गाइस हमारा खाना वाला सब हो चुका है तो आज देखो बचसब तो हमारे तरफ से इद मुबारक और आज का वी लोग यहीं एंड करते हैं और वीडियो अच्छे लगाओ वीडियो लाइक शेलें और कमेंट एंट अब आधे अधे अधे